Welcome to all my channel EDUCATIONAL GUIDANCE. दोस्तों, KVS BALVATIKA-3 2023 admission का ऑनलाइन अप्लाई शुरू हो चुका है। आज इस वीडियो पर हम आपको दिखाएंगे आप कैसे आपकी मोबाइल फ़ोन पर, अ, KVS BALVATIKA-3 2023 admission का ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे, और वो भी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस में, जैसे कि आपकी, अ, जो फोटो या सिग्नेचर और कौन सा डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होता है ऑनलाइन अप्लाई के समय में, और कि कौन सी फॉर्मेट है, कितने साइज है, कैसे स्टेप बाय स्टेप आप फिलअप करना है, कैसे आप KVS को चूज करना है, कौन सी KVS में आप पढ़ना चाहता है, ठीक है, सारे डिटेल्स हम इस वीडियो पर आपको दिखाएंगे। तो नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, ओके। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसलिए आपको आपकी मोबाइल फ़ोन पर कहीं भी ब्राउज़र पर आपको सर्च करना है KVS, और उसके बाद देखिए यहाँ से जो KVS Delhi, इस पर आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद देखिए इस तरफ से पेज खुलकर आएगी। यहाँ से क्या करना है आपको, यहाँ से देखिए जो रीड मोर, यहाँ से वहाँ से क्लिक करना है। रीड मोर के ऊपर क्लिक करने के बाद इस तरफ से पेज खुलकर आएगी और यहाँ पर देखिए click here to apply online for admission Balvatika 3 details यहाँ पर है। तो आपको ये डिटेल्स के ऊपर ही क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद ओके कर देना है। ओके करने के बाद यहाँ पर देखिए सारे डिटेल्स है, print your application, check your application status, instruction for filling the application form, okay. तो यहाँ पर देखिए क्लिक here to register है, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से देखिए, आ, सारे डिटेल्स को फिलअप करना है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए डिटेल्स सब कुछ है, मैं तो सब कुछ इस वीडियो पर आपको बता दूंगा। तो यहाँ से देखिए, आ, आपको यहाँ से जो है I have carefully gone through, यहाँ से क्लिक करना है और उसके बाद प्रोसीड के ऊपर आपको क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद देखिए इस तरफ से पेज खुलकर आएगी। यहाँ से देखिए, अ, जो चाइल्ड की एडमिशन होना, अ, होगा बालवाटिका 3 पर, वहाँ से उसकी नेम यहाँ से फिलअप करना है, अच्छे से फिलअप करना है। अ, तब मिडिल नेम, उसकी first name, middle name, last name, ठीक है, वो चाइल्ड की first name, middle name, last name आपको यहाँ से अच्छे से लिखना है। और यहाँ से देखिए is the child different, uh, differently able और येस और नो, डिसेबल है या नहीं, यहाँ से येस और नो क्लिक करना है। डेट ऑफ बर्थ, अ, की यहाँ पर फिलअप करना है बर्थ सर्टिफिकेट के हिसाब से। और यहाँ से is the child seeking admission a child of Kendriya Vidyalaya Sangathan employee यदि है तो चूज, यहाँ से ऑप्शन को चूज करना है, not applicable और वर्किंग पेरेंट, ठीक है। तो ईमेल आईडी, एक एक्टिव ईमेल आईडी आपको देना चाहिए, यहाँ पर एक्टिव मोबाइल नंबर देना चाहिए। ये जो कैप्चा है यहाँ पर फिलअप करना है और रजिस्टर के ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक से। मैं सारे डिटेल्स फिलअप कर रहा हूँ। तो यहाँ से देखिए आपकी जो मोबाइल नंबर है वहाँ पर एक ओटीपी गया है, वहाँ से फिलअप करना है। और यहाँ से जो कैप्चा है इसको फिलअप करके आपको क्या करना है ना, नीचे से वेरीफाई कर देना है। यहाँ से आपको सारे डिटेल्स से मिल जाएगा, आपकी नेम, आपकी लॉगिन कोड, ठीक है, सब कुछ मिल जाएगा। और उसके बाद आपको यहाँ से क्लिक here कर देना है, ठीक है, क्लिक here से क्लिक करना है। तो क्लिक करने के बाद इस तरफ से आ जाएगी लॉगिन कोड, आपकी डेट ऑफ बर्थ और मोबाइल नंबर का कैप्चा को फिलअप करके यहाँ से आपको लॉगिन कर देना है। तो देखिए आपको उसके बाद इस सारे डिटेल्स को फिलअप करना है, basic information, parent details, choice of schools, upload document, declaration and submit के ऊपर, ठीक है।
तो देखिए उसके नीचे स्क्रॉल करना है, चूज जेंडर, जेंडर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए आपकी जो family income group, do not belonging to low income group, E W S, B P L जो भी है इसको फिलअप करना है। उसके बाद देखिए देखो तो मैं बी पी एल को लगाया तो यहाँ से द फील्ड is required, ठीक है, बी पी एल को चूज जेंडर, जेंडर को क्लिक करना है। उसके बाद बी पी एल को हमने क्लिक किया, ठीक है। कास्ट कैटेगरी यहाँ पर बोल रही है कि चूज कास्ट, आपकी जो कास्ट है वहाँ से फिलअप करना है, ब्लड ग्रुप भी फिलअप करना है। उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद देखिए आपकी जो बी पी एल सर्टिफिकेट के नंबर को देना है, B P L certificate date of issue और certificate must be valid on admission date होना चाहिए। उसके बाद देखिए पेरेंट डिटेल्स में यहाँ पर आपको देखिए मदर डिटेल्स पहले टाइटल, चूज टाइटल आपको फिलअप करना है, ठीक है। उसके बाद फुल नेम को लिखना है, उसका नेशनलिटी चूज करना है। उसके बाद देखिए do you want to copy mother's residential address to auto fill father's residential address, yes और नो। कंट्री रेसिडेंस आपको चूज कर देना है, ठीक है। अरे स्टेट और सिटी ऑफ रेसिडेंस और रेसिडेंशियल एड्रेस, सारे एड्रेस को, पिन कोड, ओके, इस जो स्टार है उसको फिलअप करना है, ठीक है, वो कंपलसरी है। उसके बाद please fill of below information if mother is और वाज वर्किंग if है तो उसको फिलअप करना है। ऑक्यूपेशन ऑर्गेनाइजेशन क्या है, उसके बाद फादर की टाइटल्स की डिटेल्स है, और उसके बाद फुल नेम, नेशनलिटी, यहाँ पर सारी कुछ। Do you want to copy father's residential address, country, state, residence, okay, सारे इसको फिलअप करना है। उसके बाद आपकी जो इन्फॉर्मेशन फादर is और वाज वर्किंग, तो इसको ऑक्यूपेशन ऑर्गेनाइजेशन फिलअप करने के बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। तो उसके बाद देखिए चॉइस ऑफ स्कूल्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Choice of school, select Vidyalaya one, select Vidyalaya two है और थ्री है, सारे डिटेल्स। तो सिलेक्ट वन में देखिए choose state, fill up state को चूज करना है, कौन सी स्टेट पर आप पढ़ना चाहता है। तो उसके बाद स्टेट को चूज करने के बाद यहाँ पर चूज स्कूल को आपको चूज करना है, ठीक है, कौन सा स्कूल आपको जैसे कि स्टेट के हिसाब से चूज कर देना है। उसके बाद सिलेक्ट विद्यालय टू में भी आपको थ्री ऑप्शन देना चाहिए, यहाँ से भी जो सिलेक्ट स्टेट और स्कूल और सिलेक्ट विद्यालय थ्री में भी स्टेट स्कूल और सिलेक्ट स्कूल और स्टेट इसको सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना। तो देखो सिलेक्ट करने के बाद आपको क्या यहाँ से देखिए जैसे कि choose service priority category, choose service priority category में आपको चूज करना है, ठीक है, यहाँ पर आपको चूज कर देना है। देखिए यहाँ से one two three four five, आप इसको चिल्ड्रन ऑफ ट्रांसफरेबल और non transferable central government, children of transferable non transferable employees, इन सारे थिंग्स को आपको पढ़ना है। Children of transferable और non transferable state government employee जो भी है आपको यहाँ से चूज कर देना है, ठीक है, जिस नंबर पर। उसके बाद select parent whose service priority category and transfer are to be consider for admission, यहाँ पर भी आप चूज कर सकते हैं मदर या फादर की, ठीक है। तो वो देखो मदर की चूज करने के बाद यहाँ पर वो पूछ रही है कि whether selected parent has been transferred in last seven years as on yes और नॉट. तो यहाँ यहाँ से फिलअप करना है। येस फिलअप करने के बाद इस तरफ से आ जाती है। आप सारे को डिटेल्स को, unit, place, date of joining, आपकी सारे डिटेल्स को फिलअप करना है। और न्यू भी है, इसको सारे डिटेल्स को फिलअप करना है। इसी तरफ से भी जो सिलेक्ट टू है वहाँ से भी आपको फिलअप करना है। और उसके बाद देखिए जो थ्री, जो जैसे कि यहाँ पर, यहाँ पर देखिए और इस यहाँ पर भी आपको सारे डिटेल्स को भर देना है, ठीक है। तो उसके बाद देखिए आपके जो अपलोड डॉक्यूमेंट्स है वहाँ पर आपको जेपीजी, पीडीएफ फाइल को अलाउ है। यहाँ पर देखिए जो file maximum size file should be आपकी कैसे दो सौ छप्पन के बी है और ऑल डॉक्यूमेंट्स आर मैंडेटरी है। तो यहाँ से देखिए सारे डिटेल्स है आपकी फीस अपलोड जेपीजी मैंने proof date of birth of, of the child, इनके बर्थ सर्टिफिकेट यहाँ से फिलअप करना है। उसकी जो मैक्सिमम साइज है दो सौ छप्पन के बी और पीडीएफ और जेपीजी बोथ फाइव यहाँ से अपलोड हो सकता है। Passport size photo of the child that is should be दो सौ छप्पन के बी के अंदर साइज होना चाहिए। जेपीजी फॉर्मेट में आपको यहाँ से अपलोड कर देना है, ठीक है। तो यहाँ से सारे डिटेल्स है, उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर फिलअप कर देना है। तो उसके बाद देखिए यहाँ पर सारे डिक्लेरेशन बाय द पेरेंट यहाँ पर आ जाएगी। सो सारे डिटेल्स को आपको पढ़ देना है। उसके बाद I have read the above mention terms, यहाँ पर जो है इसको क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए उसको क्लिक करने के बाद यहाँ से देखिए सेव टू प्रीव्यू, यहाँ से सेव टू प्रीव्यू के ऊपर आपको यहाँ से क्लिक करना है। देखिए यहाँ पर लिख रहा है your application data has been save successfully, okay कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए प्रीव्यू आप करके देखना है सारे डिटेल ठीक है ना नहीं। उसके बाद सबमिट एप्लीकेशन के ऊपर आपको क्लिक सबमिट कर देना है, वो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपकी फॉर्म सबमिट हो जाएगी और आपको प्रिंट को रखना है, ठीक है। तो ये था बहुत ही important information. I hope this video will help you a lot of. Please subscribe to our channel for, for, uh, further update about, uh, KVS BALVATIKA-3 admission 2023 के लिए। Okay, bye bye.